जोहार झारखंड, आप सभी का स्वागत है EAGLE IAS the study ZONE में। तो साथियों, आज के चर्चा का विषय है भारत में पाए जाने वाले शासन के तीसरे अंग न्यायपालिका। चलिए, तो भारत में शासन के तीन अंग पाए जाते हैं, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। वहीं न्यायपालिका के भी तीन स्तर पाए जाते हैं। देश में सर्वोच्च स्तर पर सुप्रीम कोर्ट, राज्यों का सर्वोच्च स्तर हाई कोर्ट एवं जिलों के लिए जो है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट। इन सभी स्तरों पर आज हम लोग बात करेंगे, साथ में कुछ और कोर्ट्स की भी बात करेंगे जो भारत में पाए जाते हैं। चलिए, सबसे पहले ले लेते हैं सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट जो है 28 जनवरी 1950 को स्थापित किया गया था और ये भारत सरकार अधिनियम 1935 द्वारा स्थापित संघीय न्यायालय का उत्तराधिकारी बना। सुप्रीम कोर्ट से जुड़े हुए संवैधानिक अनुच्छेदों की अगर बात करें तो सुप्रीम कोर्ट भाग संविधान के भाग 5 अनुच्छेद 124 से लेकर 147 तक है। संविधान के अनुच्छेद 124 के अनुसार भारत में एक सर्वोच्च न्यायालय होगा जिनमें एक मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त 7 अन्य न्यायाधीश होंगे। तो जब सुप्रीम कोर्ट स्थापित किया गया तो, तो मूल रूप से 8 न्यायाधीश थे, लेकिन समय के साथ साथ जो है इनमें न्यायाधीशों की संख्या वृद्धि होती चली गई और 2019 में जो है इसकी संख्या 34 तक पहुंच गया। तो इस प्रकार अभी जो है 34 न्यायाधीश इसमें पाए जाते हैं। चलिए, अगर हम बात करें हाईकोर्ट की, तो भारत में सर्वप्रथम हाईकोर्ट की स्थापना अठारह सौ बासठ में किया गया था, जब बॉम्बे, कलकत्ता और मद्रास में हाईकोर्ट स्थापित किए गए। वहीं 1866 में इलाहाबाद में जो है हाईकोर्ट स्थापित किया गया। अगर संवैधानिक अनुच्छेदों की बात करें तो संविधान के भाग 6 अनुच्छेद 214 से लेकर 231 तक जो है हाई कोर्ट और उसके कार्यविधि को लेकर के वर्णित किया गया है। अगर हाई कोर्टों की बात करें तो भारत में कुल 25 हाई कोर्ट है। अंतिम हाई कोर्ट जो है तेलंगाना के लिए हैदराबाद में स्थापित किया गया है। भारत में कुछ ऐसे भी हाई कोर्ट्स हैं जिनके अधिकारिता जो है कई दो से अधिक राज्यों या दो से अधिक केंद्र शासित प्रदेशों में पाए जाते हैं। ऐसे हाई कोर्टों की संख्या जो है 7 है, जिनमें गुवाहाटी हाई कोर्ट, पंजाब और Haryana high court, Bombay high court, Jammu और Kashmir high court, Kolkata high court, Kerala high court और मद्रास हाई कोर्ट है। वे ऐसे 7 हाई कोर्ट्स हैं जिनके अधिकारिता इनके राज्य के अतिरिक्त जो है अन्य राज्यों में भी पाए जाते हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं अधीनस्थ हाई कोर्ट्स के, अधीनस्थ कोर्ट के बारे में या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के बारे में। भारत में भाग 6 अनुच्छेद 233 से लेकर 237 तक जो है अधीनस्थ कोर्ट के बारे में या अधीनस्थ न्यायालय के बारे में दिया गया है। अधीनस्थ न्यायालय को दो भागों में बांटा जाता है, जिला न्यायालय और सत्र न्यायालय। इसके साथ साथ याद रखिएगा, भारत में कई अन्य प्रकार के भी न्यायालय पाए जाते हैं, जैसे लोक अदालत। लोक अदालत आपसी विवादों को, लोक अदालत में आपसी विवादों को सहमति से सुलझाया जाता है। ये विधिक सेवा प्राधिकार अधिनियम 1987 द्वारा स्थापित है। इसके साथ साथ जो है परिवार न्यायालय भी पाए जाते हैं। परिवार न्यायालय फोर द्वारा स्थापित किया गया स्थापित किया गया था और राज्य सरकार के द्वारा ऐसे स्थानों पर इसका गठन किया जाता है जहां 10 लाख से ज़्यादा आबादी हो। चलिए ग्राम न्यायालय के बारे में बात कर ले। ग्राम न्यायालय का गठन 2008 के अधिनियम के अनुसार किया गया है। 2009 में भारत के कुछ राज्यों में ग्राम न्यायालय गठित किए गए थे। इसके साथ साथ याद रखिएगा, भारत में और भी कई प्रकार के और भी कई प्रकार के न्यायालय पाए जाते हैं, जैसे मोबाइल कोर्ट जो कि 2007 में पहली बार स्थापित किया गया था, फास्ट ट्रैक कोर्ट, बच्चों के लिए जो है जुवेनाइल कोर्ट, साथ में ई अदालत और सेना के लिए जो सेना अदालत भी होते हैं। तो ऐसे ही महत्वपूर्ण चर्चाओं के लिए हमारे साथ जुड़ना ना भूले EAGLE IAS the study zone में। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।